नवांकुर डिजी लेसन्स में मैं शंभू सिंह रघुवंशी आपका स्वागत करता हूँ। छात्रों, आज हम हिंदी साहित्य में निबंध विधा के विकास पर प्रकाश डालेंगे। इसमें गद्य में निबंध एक महत्वपूर्ण विधा है। निबंध का विकास कैसे हुआ और ये विधा कैसे आज विकसित रूप में है, इस संबंध में आज चर्चा करेंगे। आज हम निबंध साहित्य का विकास का पहला भाग पढ़ेंगे। इसके दो भाग हमने बनाए हैं। पहले भाग के अंतर्गत हम परिभाषा है, निबंध के तत्व हैं, निबंध के भेद हैं और उसकी शैली, इन सब में चर्चा करेंगे। शेष जो रहेगा वो उसको भाग दूसरे में देखेंगे। तो आइए अब जानते हैं परिभाषा। निबंध दो शब्दों से मिलकर बनता है, निह धन बंध। बंध का मतलब होता है बांधना, नि माने निबद्ध, नियम पूर्वक, नियम विशेष से। तो इस प्रकार नियम विशेष से बंधी हुई रचना, निबद्ध रचना, आबद्ध रचना, जो कुछ नियमों से बांधी गई हो, ऐसी रचना को, ऐसी गद्य रचना को निबंध कहते हैं। गद्य की एक विधा है ये। इसमें शैली, विचार, विषय, इन वस्तुओं को, इन तत्वों को विशेष क्रम से बांधा जाता है। वैसे निबंध को अंग्रेजी में ऐसे कहते हैं, ये आप भली भांति जानते होंगे, अंग्रेजी में ऐसे शब्द भी फ्रांसीसी शब्द से आया है। फ्रांसीसी शब्द ऐसा ही होता है, ऐसा ही से अंग्रेजी में ऐसे बन गया। तो ये इसका मूल शब्द ऐसा ही है जो फ्रांसीसी भाषा का है। अब ऐसा ही का फ्रांसीसी भाषा में क्या अर्थ होता है? प्रयत्न करना या प्रयोग करना या परीक्षण करना। ऐसा ही मतलब प्रयत्न, ट्राई, अंग्रेजी में बोलते ट्राई। तो प्रयत्न करना, प्रयोग करना और परीक्षण करना, ये ऐसा ही का अर्थ होता है फ्रांसीसी में। उस ऐसाई को अंग्रेजी में ऐसे और अंग्रेजी से हिंदी में इसे निबंध कहते हैं। लेकिन वर्तमान में देखा जाए तो केवल कोरा प्रयत्न नहीं होता निबंध, एक सामान्य रचना नहीं होती निबंध, बल्कि निबंध एक प्रौढ़ गद्य रचना होती है। अर्थात इसमें विषय की व्यापकता होती है, वैचारिक विविधता होती है। तो ऐसे कारण से निबंध की सर्वसम्मत परिभाषा दे पाना बहुत कठिन होता है। ऐसी परिभाषा जो सबको मान्य हो बहुत कठिन होता है, या जिसमें सारी चीज़ें समाहित हो जाएं, ऐसी परिभाषा निबंध की दे पाना बहुत मुश्किल होता है, क्योंकि इसकी इतनी विविधता है, वैचारिक विषय में इतनी व्यापकता है कि उसको कुछ सीमित शब्दों में बांध पाना बड़ा कठिन हो जाता है। पाश्चात्य और भारतीय समीक्षकों ने निबंध की अलग-अलग परिभाषाएं अपने अपने विचार से दी हैं। कुछ पाश्चात्य यानी विदेश के, पश्चिम के देशों के साहित्यकारों ने, क्योंकि निबंध प्रारंभ में उधर विकसित हुआ है, तो वहाँ के जो विद्वान हैं उन साहित्यकारों की निबंध के संबंध में क्या परिभाषाएं हैं, आइए जानते हैं। तो माउंटेन, माउंटेन के संबंध में कहा जाता है ये फ्रांसीसी लेखक हैं और निबंध विधा के जनक हैं। इन्होंने ही सबसे पहले निबंध विधा में लेखन किया। ये फ्रांसीसी लेखक हैं माउंटेन। इन्होंने निबंध की परिभाषा दी। निबंध क्या है? निबंध विचारों, उद्धरणों और कथाओं का मिश्रण है। माने विचार हैं इसमें, कुछ उदाहरण हैं, उद्धरण हैं, कुछ कथाओं, इनको समाहित कर दिया गया। ये निबंध की परिभाषा है। परिभाषा लिखते समय एक बात ध्यान रखा जाएगा कि जो निबंधकार होता है उसके शब्द ज्यों के त्यों लिखे जाते हैं। इसमें परिभाषा लिखते समय आपको ध्यान रखना होगा।
निबंधकार के जो शब्द हैं, वैसे ही लिखे जाते हैं, अपनी तरफ़ से उन शब्दों में परिवर्तन नहीं किया जाता। जैसे माउंटेन ने लिखा है, निबंध विचारों, उद्धरणों और कथाओं का मिश्रण है। तो जब माउंटेन का ज़िक्र आएगा और परिभाषा लिखने की बात आएगी तो आपको यही शब्दों का दोहराना पड़ेगा। इसलिए ये परिभाषाएँ कंठस्थ करने की अपेक्षा रखती हैं। इन्हें कंठस्थ करना चाहिए। परीक्षा में कभी-कभी पूछ लेते हैं या कभी वस्तुनिष्ठ प्रश्नों के अंतर्गत ऐसे प्रश्न पूछ लीजिए हैं। जैसे निबंध विचारों, उद्धरणों और कथाओं का मिश्रण है, यह परिभाषा खाली स्थान है। अब अगर आपको यह परिभाषा याद है तो आप लिख देंगे माउंटेन। तो इस तरह से प्रश्न बनते हैं। कभी-कभी भारतीय साहित्यकारों की परिभाषा पूछ भी ली जाती है, कभी-कभी पाश्चात्य साहित्यकारों की परिभाषा भी पूछ सकते हैं, उसका भी बंधन नहीं है। तो इन परिभाषाओं को याद रखना चाहिए। इसलिए हमने तीन पाश्चात्य साहित्यकार की परिभाषा यहाँ पे दी हैं। दूसरे हैं बेकन। इनके शब्द हैं, निबंध केंद्रीभूत ज्ञान के वे कुछ पृष्ठ हैं जिनमें विचारों की सहज अभिव्यक्ति होती है। इनके अनुसार परिभाषा को समझते हैं। ज्ञान के पन्ने बता दिए निबंध को, ऐसा ज्ञान जो हमारे मस्तिष्क में समाहित हो चुका है और उनके माध्यम से कुछ विचार प्रकट होते हैं। उन विचारों की जो अभिव्यक्ति होती है वही निबंध है। परिभाषा में तो वही शब्द लिखना पड़ेंगे जो उसमें लिखे हुए हैं। निबंध केंद्रीभूत ज्ञान के भी कुछ प्रश्न हैं जिनमें विचारों की सहज अभिव्यक्ति होती है। परिभाषा में परिवर्तन नहीं करेंगे। तीसरे विद्वान हैं गार्डनर। इन्होंने निबंध के संबंध में लिखा, जिस प्रकार हैट टांगने के लिए कोई खूंटी काम में लाई जा सकती है, उसी प्रकार निबंध भी किसी भी विषय पर लिखा जा सकता है। हैट माने टोप, टोप को टांगना है, अंग्रेज लोग टोप पहनते थे तो टोप किसी भी खूंटी पर टांग देते थे। तो ऐसे विचार किसी भी विषय पर लिखे जा सकते हैं। माने निबंध में विषय कोई भी हो सकता है। ये गार्डनर के विचार हैं। तो गार्डनर ने जो निबंध की परिभाषा दी है, जिस प्रकार हैट टांगने के लिए कोई खूंटी काम में लाई जा सकती है, उसी प्रकार निबंध भी किसी भी विषय पर लिखा जा सकता है। तो अपेक्षा है आपसे कि इन तीनों परिभाषाओं को आप याद कर लीजिए। अब निबंध के संबंध में अपन जानते हैं भारतीय साहित्यकारों की परिभाषाएँ। अब इसमें सबसे ज्यादा है जो परिभाषा आती है वो आती है आचार्य रामचंद्र शुक्ल। देखिए, ये रामचंद्र शुक्ल, इन्होंने निबंध के संबंध में परिभाषा दिया है, यदि गद्य कवियों या लेखकों की कसौटी है तो निबंध गद्य की कसौटी है। अब आचार्य रामचंद्र शुक्ल की परिभाषा कई बार परीक्षाओं में पूछी गई है, ऐसा देखने में आया है। तो अपेक्षा वही है कि परिभाषाएँ तो आपको याद करना ही होंगी, बार बार लिख कर देखें आप, शब्दों में परिवर्तन कर नहीं सकते। शब्द जो लेखक ने प्रयोग किए हैं उन्हीं शब्दों को लिखा जाता है परिभाषा में। समझने की बात है तो समझा देते हैं कि यदि गद्य कवियों या लेखकों की कसौटी है, मैंने यदि किसी लेखक का या किसी कवि का परीक्षण करना है कि वो कितना साहित्यकार की दृष्टि से किस हैसियत के उसके निबंध हैं या उसकी कविताएँ कैसी हैं, उसकी समीक्षा करना है कवि या लेखक की, तो उस कवि से गद्य लिखाया जाए। गद्य से पता चलता है कि वो कितना अच्छा कवि है, क्योंकि कविता करने में तुकबंदी करना उसकी परीक्षण नहीं हो पाता है, उसे वास्तव में कितना ज्ञान है वो गद्य से पता चलता है। और गद्य में कई विधाएँ होती हैं, कहानी है, उपन्यास है, नाटक है, एकांकी है, ऐसी अनेक विधाएँ होती हैं, लेकिन उनमें जो निबंध विधा है वो गद्य की कसौटी होती है। गद्य आपने कहानी लिख दी, उपन्यास लिख दिया या एकांकी लिख दिया, आत्मकथा लिख दी, तो उससे गद्य की पहचान नहीं हो पाती गद्य कैसा है। अगर गद्य में कोई निबंध लिखे तो पता चलता है कि उसका गद्य लेखन कैसा है। तो जिस तरह से निबंध की, गद्य की कसौटी क्या होती है, निबंध। जैसे कवियों की कसौटी, कवियों को परखना है, समीक्षा करना है तो उनसे गद्य लिखाया जाए। और गद्य में की समीक्षा करना है, गद्य कैसा है, तो निबंध से पता चलता है। तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल, जिनको आप भली भांति जानते होंगे, हिंदी साहित्य का इतिहास जिन्होंने बड़ा ही दूरगामी और गहनतर का गुरुत्तर काम किया है, ऐसे विचारक आचार्य रामचंद्र शुक्ल की ये परिभाषा तो आपको कंठस्थ होनी चाहिए। परिभाषा है, यदि गद्य कवियों या लेखकों की कसौटी है तो निबंध गद्य की कसौटी है। माने निबंध विधा पर काफी जोर दे रहे हैं आचार्य रामचंद्र शुक्ल। अब देखते हैं दूसरे साहित्यकार, ये हैं बाबू गुलाब राय।
बाबू गुलाब राय, इन्होंने लिखा है, निबंध उस गद्य रचना को कहते हैं जिसमें एक सीमित आकार के भीतर किसी विषय का वर्णन या प्रतिपादन एक विशेष निजीपन, स्वच्छंदता, सौष्ठव और सजीवता तथा आवश्यक संगति और संबद्धता के साथ किया गया हो। परिभाषा थोड़ी लंबी है, शब्दों का भी थोड़ा जटिल प्रयोग किया गया है और भारी भारी शब्द हैं, चूँकि बाबू गुलाब राय एक प्रोफेसर रहे हैं, जानी मानी हस्ती थे, तो निश्चित है कि शब्द उसी स्तर के लिए हैं, आपको कंठस्थ करने में थोड़ी परेशानी होगी, लेकिन परिभाषा तो याद करना ही पड़ेगी। निबंध उस गद्य रचना को कहते हैं जिसमें एक सीमित आकार, यहाँ इन्होंने आकार पर थोड़ा बंधन लगा दिया है कि ज़्यादा विस्तृत नहीं होना चाहिए, ज़्यादा बड़ा निबंध नहीं होना चाहिए और उसका आकार सीमित होना चाहिए। और सीमित आकार में भी और क्या कंडीशन है, भीतर किसी विषय का वर्णन या प्रतिपादन, मन किसी जिस विषय पर भी आप निबंध लिख रहे हैं उस विषय पर उसका प्रतिपादन कर रहे हैं तो उसमें अपनी विशेषता झलकना चाहिए, निजीपन माने वैयक्तिक होना चाहिए, किसी की नकल नहीं होनी चाहिए, मौलिकता होनी चाहिए। स्वच्छंदता, आप बंधे बंधे से भी मैं सुन, आपके विचारों में स्वच्छंदता होनी चाहिए। सौष्ठव, उस निबंध को भली भांति सजाना भी चाहिए। और सजीवता, ऐसा होना चाहिए कि वो जीवंत हो सके, काल्पनिक ना लगे। अन्यथा कभी-कभी बहुत ज्यादा कल्पना का पुट होता है तो वो यथार्थ नहीं लगता, ऐसा नहीं होना चाहिए। तो इन सब बातों का ध्यान रखते हुए कौन-कौन सा निजीपन होना चाहिए, स्वच्छंदता होनी चाहिए, सौष्ठव माने सजावट होनी चाहिए, सजीवता और आवश्यक संगति, इन सबको संबद्ध करके जो निबद्ध कर दे वो निबंध है, ये बाबू गुलाब राय जी कहते हैं। तो बाबू गुलाब राय के निबंध की परिभाषा है, निबंध उस गद्य रचना को कहते हैं जिसमें एक सीमित आकार के भीतर किसी विषय का वर्णन या प्रतिपादन एक विशेष निजीपन, स्वच्छंदता, सौष्ठव और सजीवता तथा आवश्यक संगति और संबद्धता के साथ किया गया हो। याद करने में थोड़ी कठिन लगेगी, लेकिन याद करना पड़ेगी। अगली परिभाषा एक और है, प्रोफेसर नलिन बिलोचन शर्मा। इनकी परिभाषा है, निबंध स्वाधीन चिंतन और निश्चल अनुभूतियों का सरस, सजीव और मर्यादित गद्यात्मक प्रकाशन है। यहाँ भी स्वाधीनता की बात हो रही है, निबंध में विचारों में चिंतन स्वाधीन होना चाहिए, अपने अधीन होना चाहिए, अपना चिंतन होना चाहिए, मौलिकता की बात की जा रही है। और निश्चल अनुभूतियों, जो अनुभूति हैं, जो आपने अनुभव किया है, वो निश्चल होना चाहिए, उसमें कोई बनावट नहीं होना चाहिए, निश्चलता होनी चाहिए। सरस और रसपूर्ण होना चाहिए, सजीव, वही जीवंत होना चाहिए और मर्यादित होना चाहिए, नियमों से बंधा होना चाहिए। गद्यात्मक प्रकाशन है ये निबंध की परिभाषा प्रोफेसर नलिन विलोचन शर्मा। इस तरह से आप देख रहे हैं ये तीन साहित्यकार, आचार्य रामचंद्र शुक्ल, बाबू गुलाब राय और प्रोफेसर नलिन विलोचन शर्मा, ये भारतीय निबंध साहित्यकार हैं। इन्होंने निबंध के संबंध में जो परिभाषाएँ दी हैं, छात्रों आपसे अपेक्षा है कि आप इनको याद रखेंगे। और आचार्य रामचंद्र शुक्ल की परिभाषा तो कंठस्थ हर छात्र को होना ही चाहिए। निबंध की परिभाषा अक्सर परीक्षा में पूछी जाती है। दो नंबर का प्रश्न आता है, एक साहित्यकार की परिभाषा पूछ ली जाती है कभी-कभी, अन्यथा परिभाषा नहीं तो वस्तुनिष्ठ में अवश्य एक प्रश्न पूछा जाता है परिभाषा से संबंधित। अब देखते हैं अगला, निबंध के तत्व। निबंध के क्या तत्व हैं? जैसे कविता में दो पक्ष होते हैं, कला पक्ष होता है, भाव पक्ष होता है। वैसे ही निबंध में भी दो पक्ष होते हैं, आंतरिक और बाह्य। और दोनों पक्षों में कुछ तत्व समाहित होते हैं। अब वो तत्व क्या है? व्यक्तित्व महत्वपूर्ण चीज है, मूल तत्व है। परिष्कृत भाषा, भाषा सही होनी चाहिए, परिष्कृत होनी चाहिए, परिमार्जित होनी चाहिए। संक्षिप्तता, परिभाषा में भी आपने देखा होगा, ज्यादा विस्तृत निबंध नहीं होना चाहिए। संक्षिप्तता भी निबंध का एक तत्व होता है। प्रवाहमयता, वाक्य का एक प्रवाह बनना चाहिए। वाक्य एक कोई सा वाक्य फिर एक कोई सा वाक्य, ऐसा उनकी प्रवाह टूटना नहीं चाहिए, प्रवाहमय होना चाहिए। एक बात के बाद दूसरी बात किस ढंग से कही जाए, को क्रम से चली जाए आगे। संप्रेषणीयता, माने जो आप कहना चाहते हैं वो पाठक तक पहुंचना चाहिए, संप्रेषण उसका ठीक ढंग से होना चाहिए। अभिव्यंजना, जो आप व्यक्त कर रहे हैं उसको किस ढंग से व्यक्त कर रहे हैं। विषय वस्तु, एक सूत्रता, रोचकता, स्वतः पूर्णता, स्वयं में पूर्ण, आकार, शैली आदि निबंध के मूल तत्व होते हैं। ये हैं निबंध के मूल तत्व। तो ये निबंध के तत्व कभी-कभी परीक्षा में पूछ लेते हैं, अक्सर कम पूछते हैं, लेकिन कभी-कभार पूछ भी सकते हैं। तो याद रखना, व्यक्तित्व, परिष्कृत भाषा, संक्षिप्तता, प्रवाहमयता, संप्रेषणीयता, अभिव्यंजना, विषय वस्तु, एक सूत्रता, रोचकता, स्वतः पूर्णता, आकार, शैली, ये निबंध के मूल तत्व होते हैं। अब इन तत्वों के होने पर आप निबंध लेखन कर सकते हैं। निबंध लेखन के पहले इन तत्वों पर विचार करना होता है और फिर इसके बाद निबंध लेखन किया जाता है। निबंध के भेद अक्सर इसमें से प्रश्न परीक्षा में पूछे जाते हैं। निबंध कितने प्रकार के होते हैं, ये प्रश्न अक्सर पूछे जाते हैं। तो निबंध दोनों तत्व तो उसके देखे जाए, पक्ष, आंतरिक पक्ष और बाह्य पक्ष, इन पर बहुत तरह के विविध प्रकार के होते हैं। और उनको किसी वर्गीकरण किया जाए तो बड़ा कठिन काम होता है, कैसे वर्गीकृत किया जाए। तो कई साहित्यकारों ने मिलकर एक सर्वमान्य वर्गीकरण प्रस्तुत किया है कि निबंध के मूल तत्व जो व्यक्तित्व होता है उसके आधार पर अगर निबंध का वर्गीकरण किया जाए तो निबंध दो प्रकार के होते हैं। एक होता है विषय प्रधान और दूसरा होता है विषय प्रधान। विषय प्रधान माने निजात्मक होता है, सब्जेक्टिव होता है। इसमें लेखक का व्यक्तित्व सबसे ज्यादा उभरता है, माने वो अपने व्यक्तित्व से निबंध लिखते समय जब लिखता है तो उसका व्यक्तित्व उसमें प्रकट होता है कि लेखक किस व्यक्तित्व का प्राणी है, तो वो निबंध कहलाते हैं विषय प्रधान। और दूसरा होता है विषय प्रधान। विषय प्रधान होता है ऑब्जेक्टिव या परात्मक। विषय प्रधान जब होता है उसमें वो स्वयं के विचार अधिक उसमें डालता है, तो स्वयं का व्यक्तित्व उसमें झलकता है। और विषय प्रधान में विषय वस्तु का वर्णन ज्यादा करता है वो, इसमें विषय ज्यादा उभर कर आता है। तो ये जो दो भेद हुए, विषय विषय प्रधान और विषय प्रधान, ये व्यक्तित्व के आधार पर वर्गीकरण है ये। अब विषय के आधार पर अगर भेद देखा जाए तो विषय के आधार पर विषय जो लिखा है माने परात्मक निबंधों में भेद देखा जाए तो निबंध की विषय वस्तु कैसी है, वर्णन, विवेचन, उसका प्रकटीकरण, इन सब पर यदि विश्लेषण किया जाए, वर्गीकरण किया जाए इनके आधार पर, तो निबंध चार प्रकार के होते हैं। याद रखना बच्चों, निबंध के चार भेद होते हैं: वर्णनात्मक, विवरणात्मक, विचारात्मक और भावात्मक। वर्णनात्मक, विवरणात्मक, विचारात्मक और भावात्मक। शब्दों से ही आपको मालूम चल गया होगा, फिर भी इन विषयों पर थोड़ा सा प्रकाश डालते हैं। अब आता है पहला वर्णनात्मक निबंध। वर्णनात्मक जिसमें वर्णन किया जाए। अब वर्णन काय का? यात्रा का, ऋतु का, कोई भौगोलिक स्थान है, कोई प्राकृतिक स्थान है, कोई देश विदेश है, कोई तीर्थ स्थान है, कोई दर्शनीय स्थान है, जिसका भी वर्णन हो सकता है। कोई पर्व है, त्योहार है, ऋतु है, या वर्णन के आधार पर वर्णनात्मक निबंध आपने लिखे भी होंगे कि जैसे दीपावली का निबंध लिखना है तो अब ये आएगा, पर्व का त्योहार हो गया, त्योहार का हो गया, त्योहार का वर्णन करना है। वर्षा ऋतु का निबंध तो वर्षा ऋतु का वर्णन किया होगा आपने, किसी यात्रा का वर्णन किया होगा, तो ये सब वर्णनात्मक निबंध आते हैं, तो इसमें वर्णन ज़्यादा करना पड़ता है। तो जिन निबंधों में यात्रा है, ऋतु है, भौगोलिक तीर्थ स्थान, प्राकृतिक दर्शनीय स्थान, पर्व, त्योहार, सभा सम्मेलन, इन आदि किसी भी विषय का वर्णन जहां होता है वो वर्णनात्मक निबंध कहलाते हैं। इसमें क्या होता है, स्थानों विषयों का वर्णन तो कल्पना में डूबते हुए किया जाता है। कुछ काल्पनिकता का, कुछ बात तथ्यात्मक बातें होती हैं और उसमें कल्पना का सहारा लेकर सरल भाषा में सजीव वर्णन करना पड़ता है। और भाषा शैली ऐसी होनी चाहिए कि विषय स्पष्ट हो जाए। तो ऐसे निबंध वर्णनात्मक निबंध कहलाते हैं। दूसरा निबंध देखते हैं, विवरणात्मक निबंध। अब विवरणात्मक निबंध में क्या होता है, इसमें वस्तु का विवरण प्रस्तुत करना होता है, उसे स्थिर मान लेते हैं। जो वस्तु है वर्णन कर रहे हैं जब, तो उसमें विचार एक क्रम से एक क्रम से आगे बढ़ते रहते हैं, वस्तु स्थिर रहती है और इसमें गतिशील रूप में देखा जाता है। अब जैसे शिकार है, शिकार का वर्णन कर रहे हैं तो शिकार आप जो वर्णन कर रहे हैं उसमें उसकी क्या प्रतिक्रिया हो रही है, पर्वतारोहण कर रहे हैं, दुर्गम यात्रा है, इसमें कुछ तथ्य प्रकट करना पड़ते हैं। साहसपूर्ण कार्य का वर्णन किया जाता है और वो वर्णन भी कलात्मक रूप से होता है।
इन निबंधों में क्या होता है, जो विवरणात्मक होते हैं, उनमें घटनाओं का वर्णन होता है। वर्णनात्मक निबंधों में वस्तु विशेष का वर्णन होता है, या घटनाएँ जो होती हैं, उन घटनाओं का वर्णन किया जाता है। घटना चूँकि गतिशील होती है, कोई घटना घटती है तो वो समय के साथ होती है, समय सापेक्ष होती है। तो ऐसी चीज़ों में जब गतिशीलता होती है तो विवरणात्मक निबंध कहलाते हैं। समय के साथ उसमें परिवर्तन होता है तो समय के सापेक्ष होती हैं, इसलिए इसमें गतिशीलता रहती है, स्थिर नहीं होती। तो जब वस्तु विषय का वर्णन उसके स्थिर रूप में ना करके गतिशील रूप में किया जाए तो वो विवरणात्मक निबंध होते हैं। यानी इसमें कुछ तथ्यात्मक बातें प्रकट करना पड़ती हैं। आगे देखिए, तीसरा निबंध विचारात्मक निबंध। अब विचारात्मक निबंध क्या होता है? जिन निबंधों में दर्शन दर्शन माने मन, चिंतन मनन किसी विषय का, उससे प्रकट तथ्यात्मक बातें। अध्यात्म, आत्मा परमात्मा की बात, मनोविज्ञान, मानसिक दशा का वर्णन, मनो का विज्ञान आदि विषयगत पक्षों का बौद्धिक विवेचन होता है। ये सारी चीज़ें चिंतन मनन से उत्पन्न होती हैं, माने विचार आते हैं। और विचार कैसे उत्पन्न होते हैं? चिंतन से, सोचने से। तो जिन निबंधों में दर्शन, अध्यात्म, मनोविज्ञान आदि विषयगत पक्षों का बौद्धिक विवेचन होता है, बुद्धि के आधार पर उनका विवेचना करना, उन्हें विचारात्मक निबंध कहते हैं। इन निबंधों में क्या होता है, लेखक अपने मनन और चिंतन के अनुसार तर्क वितर्क तथा खंडन मंडन का सहारा लेता है। चिंतन करता है, फिर तर्क करता है, फिर उसको काटता भी है, वितर्क हो जाता है, फिर किसी चीज का खंडन करता है, किसी चीज को महिमा मंडित कर देता है, उसका समर्थन कर देता है, तो खंडन मंडन करता है, सहारा लेता हुआ। खंडन करना उसका विरोध करना और मंडन करना उसका समर्थन करना। तो खंडन मंडन का सहारा लेता हुआ विषय का प्रभावशाली ढंग से विवेचन करता है, जिस विषय पर वो लिख रहे हैं। ऐसे निबंध विचारात्मक निबंध कहलाते हैं। इनमें बौद्धिकता के साथ भावना और कल्पना का संयोजन होता है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल, जिनका आपने पहले जिक्र किया था, उन्होंने विचारात्मक निबंध बहुत ज्यादा लिखे हैं। अब जैसे लिख दिया उन्होंने, आपने पढ़ा हो उनका निबंध उत्साह, भय। अब ये क्या है? भय, उत्साह, मनोभाव है। उन मनोभावों पर विश्लेषण करके लिख देना।
और पंडित प्रताप नारायण मिश्र के पढ़े होंगे आपने, दांत, वृद्ध, यद्यपि उनमें हास्य व्यंग का पुट अधिक है, विचारात्मक नहीं है, लेकिन जितने आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने विचारात्मक निबंध लिखे ऐसे अन्य और भी लेखकों ने लिखे हैं। तो इनमें तर्क देना पड़ता है, चिंतन के आधार पर वितर्क करना पड़ता है, किसी पक्ष का समर्थन, किसी पक्ष का विरोध, इस तरह से विचार करके, चिंतन मनन करके लिखे जाते हैं, ऐसे निबंध विचारात्मक निबंध कहलाते हैं। अब देखते हैं चौथा निबंध, ये आता है भावात्मक निबंध। भावात्मक निबंध, भावात्मक निबंधों में क्या होता है, भाव तत्व की प्रधानता होती है। इनका संबंध भावना अर्थात हृदय से होता है। भाव आप जानते हैं, ये भाव हृदय में उठते हैं, विचार मस्तिष्क में। अंतर होता है भाव और विचार में। भाव हृदय से संबंध रखते हैं, आपने पढ़े भी होंगे रस के अंतर्गत दस स्थायी भाव होते हैं। भाव तो कई होते हैं, उनमें उनका वर्गीकरण कर देते हैं, स्थायी भाव और अनुभाव, विभाव, संचारी भाव, अलग अलग कर देते हैं। तो भाव का संबंध हृदय से होता है, तो इसमें भाव प्रधान होते हैं। इस कारण से इसमें रागात्मकता माने प्रेम, किसी से लगाव, आकर्षण अधिक होने से कवित्वपूर्ण उद्गार तथा शैली का सौंदर्य आ जाता है भावात्मक निबंधों में। जैसे कविता में आती हैं तुकबंदियां, अन्य चीजें, इस तरह से इसमें भी आ जाती हैं, क्योंकि भावना से जुड़ी चीजें होती हैं। तो सामान्यतः कल्पना के साथ इसमें काव्यात्मकता का पुट होता है, वो निबंध भावात्मक निबंध कहते हैं। तो इस तरह से आपने देखा निबंध चार प्रकार के होते हैं। कौन कौन से? वर्णनात्मक, विवरणात्मक, विचारात्मक और भावात्मक। अब आते हैं निबंध की शैली। निबंध की शैली, निबंध जब लिखा जाता है तो उसकी विषय वस्तु सजाने के, अभिव्यक्ति को सुंदर बनाने, प्रभावशाली बनाने के लिए कार्य करने का जो तरीका होता है, कार्य करने का जो ढंग होता है लेखन का, वो शैली कहलाता है। निबंध को सजाने, संवारने और प्रभावशाली बनाने के लिए जिस ढंग को अपनाया जाता है वो ढंग शैली कहलाती है। शैली के संबंध में भी पाश्चात्य विद्वान बफन ने परिभाषा दी है। उन्होंने कहा है शैली ही व्यक्ति है और व्यक्ति ही शैली। ये परिभाषा याद रखना शैली की, बफन की परिभाषा है। बफन के अनुसार शैली ही व्यक्ति है और व्यक्ति ही शैली है।
माने जितने व्यक्ति उतनी शैली, सीधा सीधा कहने का तात्पर्य है, और जितने शैली उतने व्यक्ति, मतलब हर लेखक का अपना एक अलग ढंग होता है। माने हर लेखक अपने ढंग से लिखता है, इसलिए हर लेखक की अपनी अलग अलग शैली होती है। कोई भी लेखक है, सबकी अलग अलग शैली होती है। उस शैली के अंतर्गत वो अपना निजीपन, अपने व्यक्तित्व की पहचान उसमें सिद्ध करता जाता है, डालता जाता है। आंतरिक और बाह्य रूपों के आधार पर शैली कई भेद माने गए हैं, लेकिन फिर भी जो साहित्यकारों ने मुख्य रूप से छह भेद उसके माने हैं और वो छह शैलियां अधिकतर मिलती हैं निबंधों में। वैसे तो अनेक हो जाती हैं, क्योंकि परिभाषा में स्पष्ट है जितने व्यक्ति उतनी शैली, लेकिन सामान्यतः जो सर्वमान्य मानी गई वो छह शैलियां मानी गई। हर लेखक के लेखन में कहीं ना कहीं इन शैलियों को परिलक्षित हो ही जाती है, इसलिए इस आधार पर कहा है कि छह शैलियां तो हर लेखक में ये प्रकट हो जाती हैं। समास शैली, व्यास शैली, विवेचन शैली, व्यंग शैली, धारा और तरंग शैली, निगमन और आगमन शैली, ये छह शैलियां होती हैं। अब इन शैलियों के बारे में पढ़ते हैं। पहली है समास शैली। समास शैली में क्या होता है? समास, जिस समास का मतलब क्या होता है? समास आप सब समझते हैं कि अधिक शब्दों को कम करना, सीमित करना, संक्षिप्त करना। तो जब शब्दों की बचत करनी हो, माने अधिक बात हो और उसे कम शब्दों में कहना है, तो इस शैली का प्रयोग किया जाता है। ज्यादा शब्दों को कम शब्दों में व्यक्त करना हो, माने ज्यादा बड़ी बात को कम शब्दों में व्यक्त करना हो तो समास शैली। इस निबंध शैली में क्या है, निबंधकार कम शब्दों में अधिक से अधिक विषय का प्रतिपादन करता है। इस कारण से उसके क्या होते हैं, वाक्य बड़े सुगठित होते हैं, गठे हुए शब्द बड़े सटीक होते हैं और कसे हुए होते हैं। जो गंभीर विषय होते हैं उनका लेखन समास शैली में किया जाता है, सूत्रात्मक रूप में किया जाता है। दूसरी होती है व्यास शैली। व्यास शैली में क्या होता है, निबंधों में तथ्यों को खोलता हुआ चलता है। जो समास शैली में जो कार्य होता है ठीक उसके विपरीत कार्य हो जाता है। समास शैली में क्या होता है, अधिक शब्दों, अधिक बात को कम शब्दों में कहना, और व्यास शैली में क्या होता है, जो सूत्रात्मक रूप में जो शब्द होते हैं उनको व्याख्यात करना, उनको समझाना। तो व्यास शैली इस तरह के निबंधों में लेखक तथ्यों को खोलता हुआ चलता है, विभिन्न तर्कों के माध्यम से, उदाहरणों के माध्यम से उसको समझाता हुआ जाता है।
वर्णनात्मक, विवरणात्मक जो शैली वो निबंध होते हैं ना, उनमें इस शैली का प्रयोग किया जाता है। तुलनात्मक निबंध जो होते हैं उनमें भी इस शैली का प्रयोग किया जाता है। तो वर्णनात्मक निबंधों में, विवरणात्मक निबंधों में, तुलनात्मक निबंधों में व्यास शैली का प्रयोग किया जाता है। व्यास शैली में किसी विषय को व्याख्यात करना, समझाना, और समास शैली में बड़ी बात को कम शब्दों में कहना। अगला आता है विवेचन शैली। अब विवेचन शैली में विवेचना करना, किसी विषय विशेष के तर्क के माध्यम से, खंडन मंडन के माध्यम से, वितर्क के माध्यम से, उद्धरण के माध्यम से, प्रमाण आदि से पुष्टि करना। तो इस शैली में निबंध लेखक क्या करता है, अपने तर्क वितर्क के माध्यम से, प्रमाण पुष्टि से विषय की व्याख्या करता है और उसकी समीक्षा करता है और फिर धीरे धीरे आगे विषय को बढ़ाता चलता है। इस शैली में लेखक गहन चिंतन के आधार पर अपना कथ्य प्रस्तुत करता है। कोई भी बात जो कहता है पहले वो चिंतन मनन करता है, उसके आधार पर निष्कर्ष निकलता है, उस निष्कर्ष को लिखता है। तो वो कहलाती विवेचनात्मक शैली, समीक्षात्मक शैली। आचार्य रामचंद्र शुक्ल के निबंध इसी प्रकार की शैली में के अंतर्गत माने जाते हैं। उन्होंने विवेचन शैली का बहुत प्रयोग किया है। बहुत चिंतन मनन करने के बाद कोई अपना कथ्य लिखते हैं। अब जैसे उन्होंने क्रोध के संबंध में लिखा, बैर जो क्या है, बैर के संबंध में कह दिया वो क्रोध का अचार या मुरब्बा है। अब एक कथन लिखा, बैर क्रोध का अचार या मुरब्बा है, लेकिन इसके पहले उन्होंने काफी निष्कर्ष निकाला होगा, चिंतन किया होगा। अचार और आम में क्या अंतर होता है? आम को काट कर जब रख दिया जाता है, कई दिनों तक रखा रहता है, नमक आदि डालकर, तब जाकर के वो अचार बन पाता है। ऐसे क्रोध जब कई दिनों तक मन में बना रहे तो बैर बन जाता है। तो इस तरह से ये बात कहने के लिए उन्होंने काफी चिंतन मनन किया होगा, अपना उदाहरण देकर उस बात को सिद्ध करने का प्रयास किया। बैर और क्रोध के संबंध में जो उन्होंने बात की, उनके चिंतन मनन के बाद अचार का उन्होंने उदाहरण दिया और अपना कथ्य प्रस्तुत किया। तो इसमें लेखक क्या करता है, तर्क वितर्क के माध्यम से कथन की पुष्टि करता है, अपना कथ्य प्रस्तुत करता है। तो ये तीसरे प्रकार का निबंध शैली हुई, विवेचन शैली। अगली शैली देखते हैं, व्यंग शैली।
व्यंग शैली में निबंधकार व्यंग के माध्यम से अपने विषयों को प्रतिपादन करता चलता है। व्यंग में कोई बात सीधे ढंग से नहीं कही जाती। उस व्यंग को कभी कभी हास्य का भी पुट दे दिया जाता है और लोगों को सटीक बैठती है। ये भी एक कहने का माध्यम अच्छा होता है व्यंग के माध्यम से। इसमें उसके विषय धार्मिक हो सकते हैं, सामाजिक हो सकते हैं, राजनीतिक हो सकते हैं। राजनीति में तो ज़्यादा ही व्यंग होते हैं, आदि भी हो सकते हैं। धार्मिक, सामाजिक, राजनीतिक। इसमें रचनाकार क्या करता है? हास्य का पुट लगा देता है और शब्द चयन और अर्थ के चमत्कार की दृष्टि से इस शैली का निबंधकारों में विशेष प्रचलन है। बहुत से निबंधकार इस शैली का प्रयोग करते हैं, व्यंग शैली का। शब्दों का चयन ऐसा करते हैं कि बात सामने वाले को कह भी दी जाए और हास्य उत्पन्न हो जाए और वो बात उसके हृदय में घर भी कर जाए। इसमें आपने नाम सुना होगा शरद जोशी, काफ़ी मशहूर नाम है व्यंग शैली में। और भी निबंधकार हैं, इस शैली में अच्छा लेखन कार्य करते हैं। अगली शैली, धारा और तरंग शैली। तरंग या विक्षेप, इसमें क्या होता है? जैसे आपने जलाशय में कोई कंकड़ मार कर देखा होगा तो उसमें एक लहर सी उठती है और धीरे धीरे वो लहर दूर तक चली जाती है। शांत जल में कोई कंकड़ मार कर देखो, फिर उसमें एक लहर सी उठती है। ऐसे ही मन में जब विचार आता है तो विचारों की एक लहर सी, तरंग सी आ जाती है और फिर उसमें लेखक एकाग्रचित्त होकर उसी विषय में खो जाता है और उसमें अपने मन की मौज में आकर कोई कथ्य प्रस्तुत करता है। और जो विषय पर केंद्रित ज़रूर रहता है, विषय से नहीं भटकता इसमें, विषय पर केंद्रित रहता है। तो मन में जो तरंग सी आई और उसको पर गहन चिंतन करके उसी लय में वो कोई बात कहता है तो कहलाते तरंग या विक्षेप शैली। इसमें एकान्विति का अभाव रहता है।
उसका एक पर मन केंद्रित नहीं होता धीरे धीरे वो आगे बढ़ता जाता है। वो होती है तरंग या विक्षेप शैली। अगली होती है निगमन और आगमन शैली। निगमन और आगमन शैली ये बहुत महत्वपूर्ण होती हैं। आप जैसे निबंध लिखते हैं ना परीक्षा में तो इन इसी शैली का प्रयोग करते हैं। आपको पता भी नहीं होता और आप इस शैली का प्रयोग करते हैं। यद्यपि ज़्यादातर छात्र निबंध को रटते हैं और फिर लिखते हैं। जैसे अगर आपको रटने को ना दिया जाए, कोई नया विषय दिया जाए और कहा जाए कि आप निबंध लिखो, तो सबसे पहले निगमन और आगमन, इस शैली में पहले विषय के बारे में विचार करते हैं, कुछ सूत्र रूप में उसको बना लेते हैं, फिर उस उन विषयों पर उसका प्रतिपादन किया जाता है, जो पॉइंट आपने मन में सोचे हैं उन पर। तो इस तरह से उस विषय का निगमन करते हैं, फिर उसको आगमन करते हैं। ये दोनों शैली एक दूसरे के विपरीत होती हैं, निगमन आगमन दोनों को मिला दिया, निगमन का आगमन होता है। तो अपने विषय का प्रतिपादन करने की दृष्टि से क्या करते हैं, निगमन शैली और आगमन शैली का प्रयोग लेखक करते हैं। इस शैली में क्या होता है, पहले लेखक विचारों को सूत्र रूप में प्रस्तुत करता है, फिर उस सूत्र को विस्तार से व्याख्या कर देता है और फिर बाद में उसका सार सूत्र रूप में लिख देता है। नहीं आया समझ में। पहले बिंदु बना लिए, पॉइंट बना लिए, फिर उन पॉइंटों को विस्तृत कर दिया, समझा दिया, और फिर उसका निष्कर्ष जो निकाला तो फिर पॉइंट बना के मतलब या उसको कम शब्दों में समेट दिया। तो ये कहलाता है निगमन और आगमन शैली। आगमन शैली निगमन के विपरीत होती है। इस तरह से ये निबंध साहित्य का विकास का पहला भाग समाप्त हुआ। धन्यवाद।